ये कह रहा है कि सात मीटर ऊँचे भवन के शिखर से केबल टावर के शिखर का उन्नयन कोण साठ डिग्री है। अच्छा ठीक है। ये देखो, कहानी कुछ और अलग है। यहाँ ज़मीन है और ज़मीन पर एक भवन है। ये रहा भवन। इस भवन की जो ऊंचाई है सात मीटर है। ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है वैसे। अब कह रहा है कि सात मीटर ऊँचे भवन के शिखर से एक केबल टावर के शिखर का उन्नयन कोण साठ डिग्री है। अब इधर एक कहीं केबल टावर है, इसको मान लो ये है केबल टावर, ये केबल टावर। अब इसके शिखर से, भवन के शिखर से इसका जो उन्नयन कोण है, इसके शिखर का जो उन्नयन कोण है, ये कह रहा है कि ये वैल्यू दिया हुआ है आपका कितना? 60 डिग्री है। ये देखो, ये 60 डिग्री है, ठीक है। ये कह रहा है कि 60 डिग्री है और इसके पाद का अवनमन कोण 45 डिग्री है, टावर की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। मतलब यहाँ से जब इसके चरण को देख रहा है, ये वाला जो पाद बिंदु फुट है उसको देख रहा है, तो इसका जो अवनमन कोण है, तो अवनमन कोण कब बनता है? जब वो नीचे देखता है, तो ये वाला अवनमन कोण, तो ये कह रहा है क्या? 45। तो टावर की ऊंचाई ज्ञात कीजिए, tower tower tower, cable tower, ये इसकी पूरी ऊंचाई हमको ज्ञात करनी है। तो एक काम करो, देखो तो ये 45 है, ये 45 हो जाएगा क्या? हाँ या ना, जरा बताओ। और अगर ये 45 तो ये 40 एकांतर कोण बराबर होगा? अरे दो समानांतर रेखाओं को जब तिर्यक रेखा काटती है तो एकांतर होगा। या यहाँ से उन्नयन देख लो, यहाँ से अवनमन देख लो, बराबर तो होते हैं। शुरू में मैंने बताया कॉन्सेप्ट में। तो जब बोला कि एक और चीज क्या बताया कि समकोण त्रिभुज में जब 90 और एक 45 हो जाए तो जितना ये वाला थीटा के सामने लंब होता है उतना ही आधार होता है। यानी तय है कि अगर ये सेवन है तो ये वाला भी तुम्हारा सेवन आएगा, कंफर्म। और ये अगर सेवन है तो सोच के देखो ये भी तो सेवन होगा यहां से यहां तक, आना बोलो। अब क्या निकालना है? केबल टावर की ऊंचाई। तो टावर तो यहां से यहां तक है, तो ये वाला हिस्सा निकाल लो और उसमें सात ऐड कर दो, पूरे केबल टावर की ऊंचाई आ जाएगी। तो ये कैसे निकालोगे? तो ये सिक्सटी है और ये वाला सात पता है, तो यहां से यहां तक सोच के देखो ये भी तो सात मीटर ही होगा यहां से यहां तक। तो इसमें टेन सिक्सटी ले लो ना, और इसको क्या मान लो यहां से यहां तक एच मान लो। सोच के देखो तो टेन सिक्सटी ले लोगे, शॉर्टकट कर दूं, टेन सिक्सटी तो लंब बटा आधार, तो लंब कितना हो जाएगा एच, आधार कितना हो जाएगा सेवन, टेन सिक्सटी बोलो रूट थ्री, सात इधर गुना में आ जाएगा तो सात रूट थ्री बराबर एच आ गया। अब तुमको तो निकालनी थी टावर की ऊंचाई।
तो जो टावर की जो ऊंचाई है, वो तो क्या है? एच प्लस सेवन है ना? एच प्लस सेवन जो एच निकालोगे उसमें सेवन ऐड करना पड़ेगा। तो एच क्या निकाले हो तुम? सेवन रूट थ्री और ये है सेवन ऐड कर दो, कितना आ जाएगा? सेवन कॉमन ले लो रूट थ्री प्लस वन इतना मीटर, यही आंसर हो जाएगा। चाहो तो रूट थ्री का वैल्यू रख लो one point seven three two देख लो, आ गया आंसर।